कि परमेश्वन ने आपको टैलेंट से, वर्दानों से, गिफ्ट से भरा हुआ है, बस आपको उन्हें पहचानना है, प्रभू जो तुछ पर विश्वास करता है, जो तेरे पीछे चलता है, हर एक जन को प्रभू तुने दान वर्दानों से भरा है पिता, और वो अपने वर् मिश्वर, जय मसिकी, मैं जारखान से बोल रहे हूँ, मेरा नाम है किरिष्टिना सोरेन, कुछ दिन पाले मैं मेरा भाई दूस्ट आत्मा से परिशान था, और मेरा हस्पेंड के खासी से परिशान था, उन्होंने अंगरिता सिस्टर के पास पराथना रिक्वेश्ट से भे सिस्टर आपी के बरादर को भी धन्यवाद करते हूं, उसके पूरे टीम को धन्यवाद करते हूं, जय मसिकी, आमेन हमारे चैनल हिंदी बाइबल मेसिज और प्रेयर सेंटर को सब्सक्राइब करें, हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे, धन्यवाद प्रेजर और दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज रात की प्रातना में, और आज मैं आपसे बात करना चाता हूँ, que प्रभू ने जो वर्दान आपको दिये हैं, उनके दोवारा प्रभू आपको इस्तिमाल करेगा, प्रभू आपको बहुत तायच से इस्तिमाल करेगा, और आप मेंसे बहुत से भाई बैन, जो सोचते हैं उनके अंदर तो कोई वर्दान है यह नहीं, परमेशन ने उन्हें कोई वर्दान है परमेश्य ने जब आपको चुना उसी समय आपके अंदर गिफ्ट पैदा हो गए हैं जिस घड़ी आप अपने मा के गर्व से बाहर निकले आपके अंदर वर्दान है तैलेंट हैं आपके अंदर बस आपको उन्हें पहचानना है जिस घड़ी आपने प्रभु पर उन्हें दान वर्दानों को आपको इस्तिमाल करना है और प्रभु आपको इस्तिमाल करना सुरू करेंगे एक वचन हम लोग पढ़ेंगे दूसरे तिमुथियूस के किताब उसका पहला अध्याय और छेपन जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है इस कारण मैं तुझे वर्दान है तूसे परजोलित कर दे तूसे निखारता रहे तूसे चमकाता रहे तूसे बढ़ाता रहे उसे परजोलित करता रहे उसे बूझने न दे उसके परतिमिस्चिंत मत रहे बलकि उसे जलाता रहे उसे परजोलित करता रहे उसे बढ़ाता रहे उस पर काम करता रह उस पर ध्यान देता रहे तब क्या होगा परमेश्र तुझे इस्तिमाल करेगा लेकिन बहुत सारे भाई बेहन हैं जिनके अंदर वर्दान हैं वो जानते हैं उनके अंदर वर्दान हैं लेकिन उन्होंने उस वर्दान को बुजा दिया है, उस वर्दान को उन्होंने दबा दिया है, वो उसके परती निशिंत हैं, वो उसके विश्य में सोचते भी नहीं हैं, वो उसे इस्तमाल भी नहीं करते, उन्होंने उसे चुपा दिया है, जैसे मतिर जिसु समचार उसके 25 येश्य मसी ने एक द्रिश्टांत सुनाया कि स्वामी ने अपने सेवकों को दूर देश जाते समय कुछ तोड़े दिये, एक को पांस तोड़े दिये एक को एक तोड़ा दिये, जिन सेवकों को पांस तोड़े मिले थे और जिस सेवक को दो तोड़े मिले थे उन्होंने मार्केट में जाके उन तोड़ों से ब्यापार किया और पांच और कमा लिए और दूसरे ने दो और कमा लिए जब उनका स्वामी वापस आया और उसने उनसे लेखा लिया कि मैंने तुम्हे पांस तोड़े दिये थे, तुझे दो तोड़े दिये थे, उनका लेखा दो, क्या किया तुमने उनका, तो पहले ने कहा, सौमी तुने मुझे पांस दिये थे, मैंने उनका दस्त कर दिया, दूसरे ने कहा, आपने मुझे दो दिये थे, मैंने उनके चार कर लेकिन वहीं एक और है, एक और सिवक है, जिसके पास एक तोड़ा दिया गया था, जानते हैं उसने क्या किया, उसने उसे जमीन के अंदर छुपा दिया, उसने उसे बढ़ाया नहीं, उसने उसे इस्तमाल नहीं किया, उसने उसे काम पर नहीं लगाया, बलकि उसे छुपा द जब वो आया, उससे पूछा गया, उसने का प्रभू, तुने मुझे एक दिया था, मैं तुझे ये वापस दे रहा हूँ, मैंने इसका कुछ नहीं किया, तब उसका स्वामी गुसे में आकर कै, हे दुस्ट, हे दुस्ट दास तुने ऐसा क्यों किया, तुझे चाहिए था कि क कम से कम इसे तु ब्याज पर देता, ताकि जब मैं वापस आओ, तो कम से कम ब्याज का पैसा मैं ले लेता, इसी परकार से दोस्तों, बहुत सारे भाई बहन हैं, जिन्होंने अपने वर्दानों को छिपा दिया है, बुझा दिया है, एक दिन परमेश्र आपसे पूछेगा कि मैंने तुझे वर्दान दिये थे, मैंने तुझे टैलेंट दिया था, मैंने तुझे दान वर्दानों से भरा हुआ था, तुने मेरे राज्य के लिए उन्हें इस्तिमाल क्यों नहीं किया, तुने उन्हें क्यों दबा दिया, तुने उन्हें पर काम क्यों नहीं किया, त चाहिए वो छोटा हो, चाहिए वो बड़ा हो, चाहिए वो कोई भी वर्दान हो, कोई भी टैलेंट हो, यदि आपके अंदर है, तो उसे परमेशो के राज्य के लिए इस्तमाल करें, उस पर काम करना सुरू करें, उसे परजुलित करें, उसे चमकाएं, उसे निकारें, उसको द्वारा परमेशो के राज्य की बड़ोतरी के लिए काम करें परमेशो आपको आसीज देगा परमेशो आपको आगे बढ़ाएगा उसी वर्दान के द्वारा वो आपको पर्तिस्चित करेगा वो आपको आगे बढ़ाएगा उसे छुपाई नहीं उसे दबाई नहीं, यदि आपने उसे छुपा दिया उसे दबा दिया, तो आप परमेश्यो के दिरिष्ट में विश्वास योग्य नहीं ठैरेंगे, आपको परमेश्यो के दिरिष्ट में विश्वास योग्य ठैरना है, कि प्रभू तुने जो वर्द पर काम करना सुरू करें, तो उस वर्दान को दबाएं नहीं, हो सकता है आपके अंदर गीत गाने का वर्दान हो, तो उसको इस्तमाल करें अपनी कलीसिया में, उसको इस्तमाल करें आप एक चोटा सा वीडियो बना के डाल सकते हैं, अपने स्टेटस में लगा सकते हैं, कहीं उसको इस्तमाल करें, यदि आपको इंस्टुमेंट बजाने का वर्दान है तो आप उसे बजाएं, आपको यदि हिलिंग का वर्दान है तो आप उसे इस्तमाल करें, आपको यदि देने का वर्दान है तो आप उसे इस्तमाल करें, आपको यदि किसी को काउंसलिंग करने का वर्दान हैं तो उसे इस्तिमाल करें जो भी वर्दान आपके पास है उसे इस्तिमाल करें जो कुछ परमेशर ने आपको दिया है उसे इस्तिमाल करें उसे दबाएं नहीं विश्वास योग्या ठहरें अपने वर्दान के परती परमेशर भी आपके लिए विश्वास योग् आमें आप सब को जैमसी की परमेशु के धन्यवाद हो आज की सुन्दर साम के लिए मैं आशा करती हूँ कि आप खुश है आनन्दित है आईए हम सब मिल कर प्राक्त न करें धन्यवाद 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 करते हैं जीवित अनुग्रह कारी पिता हम आपका धन्यवाद देते हैं कि ये सुन्दर पल प्रभू तुने हम सब को दिखाया प्रभू ये सुन्दर सी शाम हमें दी पिता ताकि प्रभू इस साम में परमेश्य प्रभू हम संगती के सहभागी बन सके धन्यवाद देते हैं पिता पुत्र पवित्रात्मा आपकी उपस्तती इस समय हमारे साथ पे है हम धन्यवाद देते हैं प्रभू आपकी प्रेजन्स के लिए आपके Holy Spirit के लिए प्रभू और हर एक उस जन के लिए प्रभू जी जो इस संगती का सहभागी बना है प्रमेश्यु पिता हर एक जन को प्रभू आपके नाम से आशीज देते हैं प्रभू आप अपनी प्रेजन् किस समय परमेश्व पिता आखों के सामने जो विजन आ रहे हैं यह शुमसी के नाम से हम उने दूर करते पिता हर एक ध्यान प्रभू तेरी और होने पाए प्रभू उनका मन प्रभू उनका विचार परमेश्व सिर्फ और सिर्फ तुछ पर लगा होने पाए पिता होने दीज को बदले प्रभू, उनके situations को बदले परमेशु पिता, इस समय आपने ऐसा ही किया है खुदा, हम आपका धनेवाद करते हैं, येशु नासरी के नाम से हर एक जन परमेशु इस समय छुटकारा पाए पिता, प्रभू यदि आज वो कोई भी बंधनों में है पिता, येशु के नाम से दूर करते हैं, तैंक यू फादर, इस समय सारे बंधन तूट जाएं प्रभू जी, हर एक व्यक्ति इस समय आज़ाद हो येशु के नाम से, प्रभू यदि कोई भी ऐसी बात प्रभू जो उने प्राथना में बढ़ने से रोक रही है, येशु के नाम से हम उसे प्रभू जी, सच में प्रभू आप चाहते हैं, प्रभू कि हर एक जन प्रभू जो तुछ पर विश्वास करता है, जो तेरे पीछे चलता है, हर एक जन को प्रभू तुने दान वर्दानों से भरा है, पिता, और वो अपने वर्दान को प्रभू प्रजलित कर सके, उसे च इस्तमाल कर सके प्यारे कुदावन प्रतिफ़ आपके औरहें जो भी प्रतिफ़ आपकी उर्स मिलना ही षफ्से पास के प्यारे कुदावन धन्यवाद देते प्रमेशु पिता यदि यह अभी तक प्रभू अपने अपने वर्दानों को नहीं पहचान पाए है परमेशु पिता मैं प्रात्न करती है प्रभू जो अपने टैलेंट्स को प्रभू निखा रहे हैं प्रभू उनकी साहता करें कि बहुत अच्छा कर सके प्यारे परमेशु पिता प्रभू कोई भी प्रभू अपने टैलेंट की प्रती प्रभू निश्चिंत ना रहने पाए परन उसे चमकाने पाए उसे यूज करने पाए पिता और उसे जब वो यूज करें तो प्रभू आपके नाम की महिमा हो और आपका राज्य बढ़ने पाए पिता धनेवाद करते प्यारे प्रभू इस समय प्रातन करते प्यारे प्रभू जी हर एक के पारिवारिक समस्याओं के लिए येशुनासरी के नाम से हर एक पारिवारिक समस्याओं दूर हो जाएं पिता जब लड़ाई जगड़े हैं कलेश हैं मार पीठ है प्रभू और भी प्रभू जैलेसी है प परमेशर बहुत कुछ है जो गडबड़ी प्रभू इनके फैमिली में चल रही है पिता जिसको लेकर ये निराश है परमेशर आपसे प्रात्ना आपकी शांती आपका मेल मिला आपका प्रेम इनके परिवारों में आए और प्रभू जो भी कलेश है वो कलेश प्रेम में बदल जाए ये शुनासरी के नाम से धनेवाद करते पिता प्रभू जितने लोग प्रभू इस समय कर्जे में हैं बहुत जादा प्रभू उनकी जरुते हैं फाइनाशल प्रॉब्लम में है कंगाली में है दरिद्दिता में है ये शुनासरी प्रभू आपसे प्रात्ना है आपने महिमा मैधन से प्रभू इनकी सारी जरुतों को आप पूरा करें और हर एक करजा, हर एक financial problem, हर एक कंगाली येश्व नास्री के नाम से चली जाए, हम आग्या देते हैं, प्यारे परमेश्व प्रभू जिनके पास कोई भी जॉब नहीं, आप उने जॉब दें, जिनका marriage नहीं हुआ है, उन्हें आप प्रभू उनके marriage होने में आप साहत और मदद करें, प्रभू हम दुआ करते हैं प्रभू येश्व मसी आज जितने लोग अंदकार में हैं, प्रभू येश्व मसी एडिक्शन में हैं, बुरी लथों में हैं, प्रभू आज गलत-गलत कामों में involved हैं येश्व नास्री के नाम से, प्यारे पिता धन्यवाद, हर प्रकार की गडबड़ी प्रभू इनके परिवार को जो खराब करें, वो गडबड़ी दूर हो जाएं, प्रभू हस्बन वाइफ के बीच में प्रभू जो मिसंडेस्टैंडिंग है, करवाहत है प्रभू जी, ए आग्यकारिता में है पिता, आज प्रभू अपने माता पिता का कहना नहीं मान रहें प्रभू, येश्व मसी आपसे प्रात्न है, कि प्रभू उन्हें आग्यकारिता में, प्रभू चलने में मदद करें प्रभू, हर एक जन जो तुछ पर विश्वास करता है, प्रभू वि पिताे जिस प्रकार प्रभू जी जब स्वामी प्रभू अपने लोगों को तोड़े दे कर गया और जिन्हों ने इस्तिमाल किया उन्होंने प्रतिफल पाया उसी प्रकार प्रभू ये भाए बहन भी अपने तोड़ों को इस्तमाल करें और प्रतिफल पास सके पिता, धनिवाद करतें पिता, आज की सुन्दर शाम में प्रभू जो बुरे सपने देखते हैं, डरावने विचार आते हैं, उन्हें बहुत दर लगता है, घबराहट बेचेनी होती है, हर प्रकार के पैनिक, अ सब्सक्राइब करते हैं, जिन्हों ने आपको कमरे में बंद कर लिया है, किसी इसे बातचीत नहीं करते हैं, प्रभू, यदि आज वो ऐसे डीप डिप्रेशन में है, खुदावने एश्यू के नाम से वो डीप डिप्रेशन उनके लाइफ से दूर होने पाए, थैंक यू धनिवाद प्रभू जब दुस्टात्में इन्हें डरा रही हैं, हर प्रकार की दुस्टात्में जो इन्हें डराती हम आग्या देते हैं, जाओ इनके जीवन को छोड़ कर और दुबारा कभी भी लॉट करना आना, धनिवाद करते हैं, इस समय प्रभू जितने लोगों ने प्रभू अपने request Instagram, Facebook, Telegram और आज YouTube comments में भेजे हैं पिता एक एक विंदी के लिए हम प्रात्ना करते हैं एक एक जन के लिए हम प्रात्ना करते हैं प्रभू उनके life में आपके कारिय हो पिता धन्यवाद करते हैं इस समय प्रभू जितने लोग बीमारी में हैं प्रभू जी ये ये शुके नाम से खुदावन जो होस्पिटल में है जिनके kidney, liver, जिनका heart प्रभू, lungs प्रभू, blockage है काम नहीं कर रहा है ये शुके नाम से हर एक blockage दूर हो जाए, kidney, lungs, heart प्रभू, proper काम करने लगे घुटने चंगे हो जाए, कमर चंगी हो जाए, rate के हड़ी इसी वक्त चं प्रातनों को सुना, उत्तर हाँ, आमीन में दिया, धन्यवाद करते हैं, ये शुके नाम से प्रातना मांगते हैं, सुने और रहन करें, आमेन, आमीन, और आमीन